स्वागत है आप लोग का एक नए वीडियो में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Sagar coaching centre Bhagwanpur. आज के इस वीडियो से Nmms exam 2023 की तैयारी शुरू करने वाले हैं। तो अगर आप कक्षा 8 में पढ़ते हैं और Nmms exam की तैयारी करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं इस Nmms exam के बारे में, तो आज की इस वीडियो में इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं। क्योंकि बहुत सारे छात्रों को क्वेश्चन है कि सर ये एग्ज़ाम क्या होता है, इसमें कितना मार्क का क्वेश्चन पूछा जाता है, कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है, पास कर लेंगे तो क्या मिलता है, इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन आपके मन में होते हैं और इसका तैयारी कैसे करना है सारा कुछ डिटेल में बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। और वैसे छात्र जो Nmms exam पास कर चुके हैं और छात्रवृत्ति का लाभ ले रहे हैं, तो वैसे छात्रों से रिक्वेस्ट होगा कि इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा उन छात्रों तक जो अभी कक्षा 8 में पढ़ रहे हैं, ताकि वो भी इस स्कॉलरशिप का लाभ उठा सके। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले जानते हैं कि ये Nmms exam होता क्या है। तो देखिए, भारत सरकार ने 2008 ईस्वी में एक योजना चालू किया था। बहुत सारे छात्र क्या होते हैं कि बीच में पढ़ाई छोड़ देते हैं और इसका कारण होता है कि उसके पास पैसे की कमी होती है। तो सरकार ने एक योजना लाया जिसका नाम है rashtriya Aay Sah मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा। ठीक है, rashtriya Aay Sah मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा, और ये योजना 2008 से चला रहा है। और इसमें क्या करता है भारत सरकार कि प्रत्येक साल 1 लाख विद्यार्थी का चयन करता है। ठीक है, 1 लाख विद्यार्थी का चयन करता है पूरे ऑल ओवर इंडिया से। यह परीक्षा भारत के सभी राज्य और सभी केंद्र शासित प्रदेश में आयोजित किया जाता है। तो अगर आप भारत में रहते हैं, किसी भी राज्य में रहते हैं और किसी भी केंद्र शासित प्रदेश में रहते हैं तो इस परीक्षा में भाग ले सकते हैं। ठीक है, आप कहीं भी किसी भी सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं तो प्राइवेट स्कूल के जो छात्र हैं वो इस परीक्षा में भाग नहीं ले सकते हैं, केवल सरकारी विद्यालय में जो पढ़ते हैं वही भाग ले सकते हैं। और इसमें 1 लाख विद्यार्थी का चयन होता है पूरे इंडिया से। अब इसमें सभी राज्य का अलग अलग कोटा निर्धारित है। जैसे कि अगर बिहार की बात करेंगे तो बिहार में जो है इसका चयन होना 5438 विद्यार्थी का चयन होता है हर एक साल। ठीक है, 5438 सीट है बिहार में। इसी तरह से अलग अलग राज्य में अलग अलग सीट है, तो इतना विद्यार्थी का चयन होता है। तो आप किसी भी स्टेट से आते हैं तैयारी कर सकते हैं और <coughs> सफलता हासिल कर सकते हैं। अब सवाल ये आता है कि अगर मान लेते हैं कि इस एग्ज़ाम में हम पास हो गए तो क्या मिलेगा। देखिए, जो इस एग्ज़ाम में पास करते हैं तो उन्हें सरकार के द्वारा 48,000 रुपये का छात्रवृत्ति दिया जाता है। तो ये 48,000 जो है एक बार में नहीं दिया जाता है, तो इसको दिया जाता है चार बार में। जब आप कक्षा नाइन्थ में जाते हैं तो आपको बारह हज़ार रुपया दिया जाता है, फिर इसी तरह से टेंथ में बारह हज़ार, ठीक है, और इसी तरह से अलेवेंथ में और ट्वेल्थ में, तो चार साल में आपको बारह हज़ार रुपया दिया जाता है। एग्ज़ाम आपको बस एक ही बार देना है कक्षा एट में, और जब आप पास कर जाते हैं तो आपको चार साल में अड़तालीस हज़ार रुपया छात्रवृत्ति मिलता है जो Nmms exam में पास करते। इसको शॉर्टकट में Nmms exam बोलते हैं। इसको अगर इसका फुल फॉर्म अगर देखेंगे तो होता है national means cum merit scholarship exam. तो ये इसका जो परीक्षा होता है जनवरी या फरवरी में होता है। तो इसका जो परीक्षा होता है राज्य सरकार आयोजित करता है, तो अलग अलग राज्य में अलग अलग समय पर होता है। तो ज़्यादातर राज्यों में जनवरी फरवरी में हो जाता है, कुछ में मार्च में, अप्रैल में, मई जून तक एग्जाम हुआ इस बार। तो ज़्यादातर में जनवरी से होना स्टार्ट हो जाता है और इसका फॉर्म जो है अगस्त इसी महीने से भरना भी शुरू हो जाता है। तो अभी तक तो किसी राज्य में फॉर्म भरने का डेट नहीं आया है। तो जैसे ही डेट आता है तो इस एग्ज़ाम के बारे में जो भी अपडेट होता है वो सब आपको इसी channel Sagar coaching centre Bhagwanpur के द्वारा सभी अपडेट्स मिलते हैं Nmms exam से रिलेटेड। चाहे वो किसी भी राज्य में फॉर्म का भरना हो, चाहे रिजल्ट निकलता हो, चाहे उसकी तैयारी हो या एडमिट कार्ड डाउनलोड करना हो, और आगे स्कॉलरशिप के लिए कैसे क्या करना है, सारा कुछ का जानकारी आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलता है। तो अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सारा जानकारी आपको यहीं से मिलने वाला है। चूँकि आज पहला क्लास है तो इसीलिए इसके बारे में बता रहे हैं ताकि जो है आप समझ जाएं कि इसमें कैसे क्या करना है। तो आपको समझ में आ गया कि 2008 में इसका शुरुआत हुआ था और एक लाख विद्यार्थी का चयन होता है पूरे ऑल ओवर इंडिया से, जिसमें बिहार में पाँच हज़ार चार सौ अड़तीस विद्यार्थी का चयन होता है और अलग अलग राज्य में इसी प्रकार से कोटा निर्धारित है। जो जैसा बड़ा राज्य है तो उसमें ज़्यादा विद्यार्थी का चयन होता है और छोटा राज्य है तो कम विद्यार्थी का चयन होता है। लेकिन ये पूरे इंडिया में सभी राज्य के विद्यार्थी इसमें भाग ले सकते हैं और क्लास एट के विद्यार्थी ही भाग ले सकते हैं, ठीक है। और अड़तालीस हज़ार रुपया छात्रवृत्ति मिलता है पास करने के बाद। इतना कुछ आप लोग जानते होंगे। तो बिहार की अगर बात करेंगे तो इस बार तैंतीस हज़ार विद्यार्थी ने फॉर्म भरा था, ठीक है, लेकिन इसमें परीक्षा में शामिल हुए सिर्फ उनतीस हज़ार विद्यार्थी और इनमें से चौवालीस सौ विद्यार्थी इस बार पास किए हैं। तो ये देख सकते हैं कि पाँच हज़ार सीट है और विद्यार्थी पास किए सिर्फ चौवालीस सौ, तो सीट खाली चले जाता है। अगर विद्यार्थी थोड़ा सा मेहनत करे तो आसानी से इसमें पास हो सकता है। और सोचिए एक बार ही आपको एग्ज़ाम देना है और पास कर जाते हैं तो आपको अड़तालीस हज़ार रुपया छात्रवृत्ति मिलता, जो कि परीक्षा आप पास किए और उसके बाद काफ़ी सहयोग हो जाता है आपको आगे की पढ़ाई के लिए। तो हर एक उस विद्यार्थी को परीक्षा में भाग जरूर लेना चाहिए जो क्लास एट में पढ़ते हैं। अब सवाल ये आता है कि बहुत सारे छात्र इसमें भाग ही नहीं लेते हैं, तो इसके पीछे का रीज़न क्या है? तो सबसे बड़ा जो रीज़न है वह है जानकारी का अभाव। बहुत सारे छात्रों को जानकारी ही नहीं होता है कि इस तरह का भी एग्ज़ाम सरकार आयोजित करता है और इसमें अगर भाग ले तो इस तरह से पैसा मिल सकता है। तो अगर आप गार्जियन हैं या आप सीनियर हैं, शिक्षक जो भी है, तो अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो को उस विद्यार्थी तक ज़रूर पहुंचाइएगा जो अभी क्लास एट में पढ़ रहे हैं, ताकि वो इस योजना का लाभ उठा सके। और दूसरा दिक्कत ये आता है विद्यार्थी के सामने कि मान लीजिए वो जानकारी हो भी गया कि इस तरह से एग्ज़ाम है, फॉर्म बनेंगे, लेकिन सवाल ये आता है कि उसकी तैयारी नहीं हो पाती है, क्योंकि कोई इसका तैयारी जल्दी नहीं कराते हैं, तो फिर तैयारी नहीं हो पाता है, तो इसलिए विद्यार्थी फॉर्म नहीं भरते हैं कि तैयारी कैसे करेंगे। तो इसका भी सॉल्यूशन है कि आप घर बैठे ऑनलाइन तैयारी कर सकते हैं। और ऑनलाइन तैयारी कैसे करेंगे, बहुत सारे छात्र कह रहे थे कि सर ऑनलाइन तैयारी करेंगे कैसे। देखिए भाई, ऑनलाइन तैयारी करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है। यूट्यूब पर एक चैनल है sagar_coaching_centre bhagwanpur, ये सर्च करना है और इनमें जो वीडियो आएगा डे बाय डे आपको उसको देखना है। तो जो भी सिलेबस है उसका सारा का सारा हम वीडियो बनाएंगे हर एक चैप्टर का, और आप उसको देख करके सीखना है और एग्जाम देना है। पर सिंपल सा बात है कि इस चैनल पर जो वीडियो आएगा एनएमएस से रिलेटेड, आपको उस वीडियो को देखना है, इसी से आपका तैयारी हो जाएगा। और जैसे कि जो भी पढ़ाते हैं तो उसका पीडीएफ बहुत सारे छात्रों को ज़रूरत पड़ता है। जैसे मान लीजिए बहुत सारे छात्रों के पास किताब नहीं है, मेरे पास दो बुक है, ये एक देख सकते हैं, ये उपहार गाइड है rashtriya Aay Sah मेधा छात्रवृत्ति, ये 2023 के लिए है, और एक अजंता प्रकाशन का भी है, और अलग अलग प्रकाशन का मेरे पास बहुत सारा रहता है, तो सभी से तैयारी कराएंगे। तो उनमें से सभी में से क्वेश्चन को सिलेक्ट करके, चूँकि 2018 से ही हम तैयारी करा रहे हैं तो काफ़ी अनुभव हो चुका है कि परीक्षा में किस तरह का क्वेश्चन पूछता है, तो आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। तो आप, आप कोई भी गाइड खरीद सकते हैं, अगर नहीं भी खरीदे तो कोई दिक्कत नहीं, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो इसके लिए आपको हमारे Telegram Group को ज्वाइन करना होगा, जिसका कि लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, या आप चैनल के अबाउट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ भी Telegram Group Ka Link मिल जाएगा, आपको उसमें ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम में ज्वाइन करने में आपको कोई पैसा नहीं लगता। जिस तरह से व्हाट्सएप एक एप्लीकेशन है, उसी तरह से गूगल प्ले स्टोर पर एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है टेलीग्राम। आपको सिंपल सा उसको डाउनलोड कर लेना है और उसमें पढ़ाई लिखाई से संबंधित बहुत सारा चीज़ आपको मिलेगा। तो ये डाउनलोड कर लीजिए और उसमें जो है सारा पीडीएफ आपको मिलेगा। समय समय पर जो भी पढ़ाएंगे तो उसका पीडीएफ उसमें दे देते हैं, जो भी जानकारी आता है तो उसमें आपको मिल जाएगा।
तो समझ में आ गया होगा आपको सारा जानकारी। तो अब आ, सवाल आता है कि इसका परीक्षा जो है जनवरी फरवरी में होता है, फॉर्म आएगा तो आपको बता दिया जाएगा। फॉर्म ऑनलाइन भरना पड़ता है और उसमें कोई ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स लगता नहीं है। आय प्रमाण पत्र लगता है, उसके बाद जाति प्रमाण पत्र, ठीक है, आवासीय प्रमाण पत्र और आपका आधार कार्ड, बैंक का पासबुक, यही सब लगता है। ईमेल आईडी लगता है, मोबाइल नंबर लगता है, ज़्यादा कुछ नहीं लगता। तो ये सब आप बनवा सकते हैं, अभी नहीं बनाना है जब, और अभी वेट कीजिए, अभी थोड़ा टाइम है। फॉर्म जो है पिछले बार दिसंबर में भरा गया था बिहार में, तो अभी टाइम है, एक दो महीना के बाद आप बनवा लीजिएगा ये सब डॉक्यूमेंट्स जो बताए हैं, तो इससे आपको फॉर्म भरने में ठीक रहेगा। तो फॉर्म भरने, ठीक है, फॉर्म भरने के बाद तो अभी डेट नहीं आया, किसी भी स्टेट में नहीं आया, किसी भी स्टेट में आएगा तो ज़रूर जानकारी देंगे। तो चलिए अब बात करते हैं आगे कि इसमें जो है आपका किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखिए इसमें दो पेपर होते हैं, एक होता है सेट और एक होता है मैट। इसमें भी नब्बे क्वेश्चन पूछेंगे और इसमें भी नब्बे क्वेश्चन। अब ये सेट और मैट क्या होता है, देखिए सेट का मतलब है शैक्षिक योग्यता परीक्षा और मैट का मतलब है मानसिक योग्यता परीक्षा। तो सेट के अंतर्गत जो है आपको कि सेट के अंतर्गत आपको साइंस साइंस से 35 क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, और सोशल साइंस से सोशल साइंस से भी आपको 35 क्वेश्चन पूछेगा और मैथ्स से 20 क्वेश्चन पूछेगा, तो टोटल हो गए 90। तो सोशल साइंस में आपको इस तरह से क्वेश्चन आता है। और रही मैथ की बात, तो इसमें आपको रीजनिंग पूछेगा। बहुत सारे छात्र कह रहे थे सर रीजनिंग क्या होता है, तो रीजनिंग हम बताएंगे आगे आने वाले क्लास में, तो आपको समझ में आ जाएगा कि रीजनिंग क्या होता है। तो ये कितना पसीना बह रहा है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि यहाँ तक देख लिए तो, और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा ताकि हमें पता चले, और अपने ज़िला का भी नाम बता दीजिएगा ताकि पता चले कौन कौन विद्यार्थी कहाँ से जुड़े हुए हैं। तो देखिए समझ में आ गया कि क्वेश्चन आपको नब्बे क्वेश्चन पूछेंगे सेट में और नब्बे क्वेश्चन मैट, दोनों में पास करना ज़रूरी है। और सिंपल सा इसका फंडा है कि आपको दोनों में पैंतीस से ज़्यादा नंबर लाना है, ठीक है, दोनों में पैंतीस से ज़्यादा नंबर। जो एससी एससी कैटेगरी से है तो उसके लिए थोड़ा छूट भी मिल जाता है, जो विकलांग है इस सब के लिए थोड़ा छूट भी मिल जाता है, तो उसको थोड़ा कम नंबर चाहिए। लेकिन मान के चलिए कि आपको दोनों पेपर में पैंतीस से ज़्यादा नंबर लाना है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पे आपको कौन कौन चीज़ पढ़ना पड़ेगा, साइंस का तैयारी करना पड़ेगा, सोशल साइंस का। सोशल साइंस में तीनों सब्जेक्ट है, इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, और साइंस में भी आपको तीनों है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, और मैथ्स में तो है ही। और इसके बाद आपको रीजनिंग का तैयारी करना है, लगभग बीस चैप्टर रीजनिंग का है, उसमें वर्बल रीजनिंग, नॉन वर्बल दोनों पूछेगा, तो वो सब आगे आने वाले वीडियो में बताएंगे।
तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि पहले किसकी तैयारी शुरू करना चाहिए, साइंस का करें कि सोशल साइंस का या मैथ्स का या कि रीजनिंग का। तो कमेंट में बताइएगा, ज़्यादा कमेंट जिस बारे में आएगा तो उसी पे वीडियो बनेगा। तो देखिए साइंस और सोशल साइंस में तो आपको याद करने वाला ज़्यादा मिलेगा क्वेश्चन, क्योंकि सारा का सारा क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है, यानी एक प्रश्न पूछेगा और चार विकल्प रहेंगे, उसमें जो सही है उसको रखना होता है। तो इसमें तो नोट्स देंगे आपको, ठीक है, कि किस तरह का क्वेश्चन पूछेगा, नोट्स देंगे और उसी से आपको क्वेश्चन आएगा। पिछले बार भी जो हम नोट्स दिए थे तो उसी से क्वेश्चन आया था। तो इसमें तो आपको याद करने के लिए तो इसकी तैयारी भी करेंगे। आप लोग कमेंट करके बताइएगा क्या शुरू करना है, ठीक है। तो लगभग सारी जानकारी हम बता चुके हैं। तो नेक्स्ट वीडियो जब आएगा तो उसमें जो है आप लोग जो कमेंट करेंगे तो उसको शुरू किया जाएगा। अब से आपको रेगुलर वीडियो मिलने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ताकि जो है आपको मैं नया नया वीडियो रोज़ दे सकूं। आप लोग का प्यार और सपोर्ट चाहिए तो आगे बढ़ेंगे, ठीक है। जय हिंद।